चार, सात राजकुमार। एक राजा के सात पुत्र थे। सात राजकुमार अलग अलग दिन पैदा हुए थे, इसलिए राजा ने उनके नाम दिनों के अनुसार रख दिए थे। बड़ा पुत्र रविवार को पैदा हुआ था, अतः उसका नाम रवि रखा गया। शेष छह राजकुमारों के नाम थे सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि। जब राजकुमार बड़े हुए तो वे विश्व भ्रमण के लिए साथ साथ निकले। जाते समय राजा ने उन्हें आपस में कभी ना लड़ने का निर्देश दिया। सात दिनों तक गर्मी में चलने के बाद सातों राजकुमार एक स्थान पर पहुँचे, जहाँ से सात रास्ते अलग अलग जाते थे। सातों राजकुमार अलग अलग स्थान पर जाना चाहते थे। अतः बड़े भाई रवि ने कहा, हम सातों भाई अलग अलग मार्ग पर जाएँगे, लेकिन एक साल बाद घूम फिरकर इसी स्थान पर मिलेंगे। ठीक एक साल बाद सातों भाई उसी स्थान पर मिले। शनि ने रवि से पूछा, भैया, आपने यात्रा में क्या प्राप्त किया? रवि ने एक चश्मा दिखाते हुए कहा, मुझे एक चमत्कारी चश्मा मिला है, जिससे मैं 500 मील तक की दूरी की वस्तु को भी स्पष्ट देख सकता हूँ। सोम ने एक सारंगी दिखाते हुए कहा, मुझे यह वाद्य यंत्र मिला, जिसकी धुन सुनकर लोग गहरी निद्रा में डूब जाते हैं। मंगल ने कहा, मैंने एक ऐसी कला सीखी है जिससे मैं लोगों की जेब या हाथ से बिना भनक लगे कोई भी वस्तु निकाल सकता हूँ। बुध ने कहा, मुझे एक ऐसा चमत्कारी कोट मिला है जिसकी जेबों में मैं भारी से भारी वस्तु रख सकता हूँ। गुरु ने कहा, मुझे बबूल की एक टहनी मिली है जिसे हवा में घुमाने पर अनेक मोटी मोटी टहनियां पैदा हो जाती है, जो बड़े से बड़े दुश्मन का सफाया कर सकती है। शुक्र ने कहा, मैंने तीर कमान चलाने की एक कला सीखी। शनि ने कहा, मैं भारी से भारी वस्तु हवा में फेंक कर उसे अपने हाथ में पकड़ सकता हूँ। राजकुमार अपनी राजधानी लौट रहे थे। चलते चलते वे एक शहर में पहुँचे। वहां चारों ओर खामोशी थी। पूछने पर पता चला कि राजकुमारी कहीं गायब हो गई है। वे राजा के पास पहुँचे और राजा को राजकुमारी वापस लाने का आश्वासन दिया। राजा ने कहा, यदि सचमुच तुम लोगों ने ऐसा कर दिया तो मैं अपना आधा राज्य तुम्हें दे दूंगा और राजकुमारी जिससे भी कहेगी उसी से मैं उसकी शादी करा दूंगा। राजा की बात सुनकर रवि ने अपना चमत्कारी चश्मा लगाकर देखा और कहा, मुझे उत्तर दिशा में एक महल दिखाई दे रहा है। उसमें एक बूढ़ा व्यक्ति है जिसके सामने बैठी एक सुंदर सी लड़की रो रही है। उस लड़की के बाएं हाथ में छह अंगुलियां हैं। राजा ने कहा, वही मेरी बेटी है। राजा को आश्वासन देकर सातों भाई राजकुमारी को जादूगर से छुड़ाने उसके महल पहुंच गए। उन्होंने दरवाजा खटखटाया। सेवक ने दरवाजा खोला और बताया, मालिक विवाह करने में व्यस्त हैं।
सोम ने कहा, इस खुशी के मौके पर हम गीत गाने आए हैं। जादूगर के पास जाकर सोम ने सारंगी की धुन बजाई, जिससे सातों भाइयों को छोड़कर सभी सो गए। बुध ने सोई हुई राजकुमारी को अपने कोट की जेब में रख लिया। थोड़ी देर बाद सारंगी के संगीत का असर समाप्त हो गया। जादूगर ने अपनी सिपाहियों को उन्हें पकड़ने का आदेश दिया। राजकुमार अभी ज्यादा दूर नहीं गए थे। घोड़ों की आवाज आते ही गुरु ने बबूल की टहनी हवा में घुमा दी, जिससे सारे सिपाही मर गए। वे सब एक पेड़ के नीचे विश्राम करने बैठ गए। उन सिपाहियों में से एक भाग गया था। उसने जाकर जादूगर को सारा किस्सा सुना दिया। जादूगर अपनी मंत्र विद्या से एक विशालकाय पक्षी में बदल गया और राजकुमारी को उठाकर ले गया। शुक्र ने तीर कमान निकालकर पक्षी को मार गिराया। जब राजकुमारी नीचे गिरने लगी, तब शनि ने उसको पकड़ लिया। अब सातों भाई राजकुमारी को साथ लेकर राजमहल की ओर चल पड़े। राजकुमारी अत्यधिक सुंदर थी, जिसके कारण सातों ही भाई उसे विवाह करना चाहते थे। इस बात पर वे आपस में झगड़ा करने लगे। तभी शनि ने कहा, पिताजी ने कहा था हमें आपस में झगड़ा नहीं करना है और हम लोग छोटी सी बात पर लड़ रहे हैं। हमें पहले राजकुमारी से पूछना चाहिए कि वे हम में से किससे विवाह करना चाहती है। राजकुमारी ने कहा, अगर शनि मुझे आसमान से गिरते समय नहीं पकड़ते तो मेरी मृत्यु ही हो जाती। तो मैं मन ही मन शनि को अपना पति मान बैठी हूँ। राजा अपनी बेटी को पाकर बहुत खुश हुआ तथा उसने बड़ी धूमधाम से अपनी बेटी का विवाह शनि से कर दिया।